अविनाश सोलंकी उर्फ अविनाश बाली की हत्या की गुत्थी सुलझी। नीलेश रविंद्र शुक्ला, वंश बहादुर चंद्रिका प्रसाद सिंह उर्फ जग्गा, अंकित अरुण दुबे, तीनों आरोपी एम्.आई.डी.सी पुलिस स्टेशन की हिरासत में। मुंबई पुलिस की गहरी छानबीन के बाद आरोपी की उत्तराखंड, हरिद्वार और ऋषिकेश में मुंबई पुलिस पहुंची। वहां तलाशने के बाद आरोपी को तलाशा गया, आरोपी वहां नहीं मिले। इसके बाद पुलिस को खबर मिली कि आरोपी लखनऊ में है। मुंबई पुलिस लखनऊ पहुंची और वहां पहुंचकर कातिलों को गिरफ्तार किया गया।
20 अगस्त के रात में सुबह सुबह 3 बजे के करीब पुलिस स्टेशन में जो खबर आई थी कि Apollo industrial area paper box MIDC में एक इंडस्ट्रियल गाला है, वहाँ पर एक व्यक्ति जिसकी मिसिंग की जानकारी थी और वो व्यक्ति वहाँ होगा, ऐसी उनके दोस्तों की और जानकार लोगों की उसकी जो उनका जो शक था उसके बेसिस पे पुलिस स्टेशन को कॉल किया गया और पुलिस स्टेशन की मदद से जो जब वो ओपन किया गया तो उसके अंदर मृत जो अविनाश सोलंकी उर्फ बाली, इसकी लाश पड़ी हुई मिली। उसकी लाश की शिनाख्त करने के बाद जब हॉस्पिटल लेकर गया तो उसे डेथ डिक्लेयर किया गया और बेसिकली ये पता चल रहा था कि 2 दिन से ये व्यक्ति यहाँ पड़ा है और इनिशियल छानबीन के बाद और काफ़ी सारे लोगों से पूछताछ करने के बाद पता चला कि उसका जो साथीदार है, जो गाले का मालक था, जो वहाँ से मिसिंग है, उसके बाद उसके बारे में ज़्यादा जानकारी ली गई और जब पता चला कि वो महाराष्ट्र से बाहर उसके साथीदार के साथ निकल गया है। और बाकी on the basis of information खबरी जो है अलग अलग जगह से जो इंफॉर्मेशन पुलिस स्टेशन के inspector senior PI Alaknure, PI Pawar, बाकी डिटेक्शन की टीम है कामोनी, भुजबल, ये लोगों ने काफ़ी मेहनत करके उसकी सब सारी जानकारी निकाली और इन्फॉर्मर और बाकी व्यक्तियों के आधार पर जो ये व्यक्ति फरार था उसकी उत्तराखंड में ऋषिकेश, नैनीताल और लखनऊ, यूपी में वहाँ पर जाकर पूछताछ की और कल लखनऊ से इसे गिरफ्तार किया गया। घटनास्थल पर जो प्रतीत होता है वहाँ पर जो सिचुएशन थी वहाँ से ऐसी जानकारी मिल रही थी कि यहाँ पर 2 लोगों ने बैठकर शराब पी है और वो नशा करके फिर उसके बाद जो भी इंसिडेंस हुआ वो तो पता नहीं क्या हुआ, लेकिन लाश की जो शिनाख्त की गई उस पर से ये इनिशियली पता चला कि उसके सर पर काफ़ी सारे घाव हैं और उसकी डेड बॉडी पे प्राइवेट पार्ट्स पर भी घाव किए गए थे। ये भारी शस्त्र से जो घाव किए गए थे वो शस्त्र और बाकी सारी चीज़ें के बारे में अभी अरेस्टेड आरोपी से पूछताछ की जा रही है, इसकी वो जानकारी देगा। और अरेस्टेड आरोपी के जो बाकी साथीदार थे जिन्होंने उसे ये गुनाह छुपाने में मदद की और उसे भागने में मदद की, उन लोगों को भी इस केस में अरेस्ट किया गया।
जो डिसीज्ड और एक्यूज्ड है, इनका बैकग्राउंड क्या है और दोनों का आपस में क्या रिलेशन है?
एक्यूज का एक इंपोर्ट एक्सपोर्ट फार्मा मेडिसिन का बिजनेस है, ऐसा प्राइमा फेसी अभी पता चला है।
पॉलिटिकल पार्टी से भी।
और ये और जो डिसीज है मैं अविनाश सोलंकी उर्फ बाली, ये इसका काफ़ी दिनों से दोस्त था और किस वजह से इनमें रंजिश हो गई और क्यों क्या वजह थी, आपसी कोई बैर था या फाइनेंशियल मैटर्स थे जिसकी वजह से ये उसकी हत्या की थी इसने, इसकी जानकारी अभी और इन्वेस्टिगेशन में लेकर उसमें पता चला।
कारण नहीं सर, कारण पता चला हत्या की वजह अब तक?
अभी प्राइमा फेसी यही पता चल रहा है कि इसमें कोई फाइनेंशियल डिस्प्यूट और कोई अत्यंत वैयक्तिक कारण है जिसकी वजह से इसने इस
कुछ ड्रग्स का एंगल कुछ?
अभी कोई जो भी जानकारी और आगे इन्वेस्टिगेशन में पता चला।
सर, जो इनिशियल जो जानकारी सामने है उसके मुताबिक इसमें किसी महिला का भी नाम सामने आ रहा है कि किसी महिला से संबंधों को लेकर दोनों में आपस में विवाद हुआ था।
अभी यही जानकारी मिल रही है कि इसने फाइनेंशियल और वैयक्तिक कारणों से उनका डिस्प्यूट हो गया था और डिस्प्यूट की वजह से दोनों में आपस में झगड़ा हुआ था और झगड़े का जो प्रदर्शन है उसमें उसका हमला करने से उसकी मौत हो गई, ऐसा वो बता रहा है। जो वजह है एक पर्सनल रीजन, वो किस वजह से हुआ है, कोई बिजनेस डीलिंग था या और कोई वजह है, इसकी जानकारी हम लोग इन्वेस्टिगेशन में ही बता सकते हैं।
क्या ऐसी कोई इंफॉर्मेशन है कि दोनों आरोपी और जो डिसीज्ड है दोनों का एक ही महिला से संबंध था, इस वजह से अनबन हुई, या फिर आरोपी
ये सारी जानकारी इनिशियल अलग अलग बातें सामने आ रही है, पूछताछ में ही पता चलेगा कि इसमें क्या हुआ था।
का बैकग्राउंड नहीं बताया सर आपने, वो एक पॉलिटिकल पार्टी से भी कनेक्टेड है, इलेक्शन भी लड़ चुका है, उसके बारे में थोड़ा सा बता दीजिए।
अभी ये तो जानकारी जो अलग अलग लोग बता रहे हैं या media में आ रहा है, इसके बारे में इन्वेस्टिगेशन में इसका क्या संबंध है, ये चीज़ इन्वेस्टिगेशन के बाद ही पता चलेगा।
इस घिनौने कत्ल के केस की जांच वरिष्ठ अधिकारी डॉक्टर मनोज कुमार शर्मा, पुलिस आयुक्त नवीन चंद्र रेड्डी, पुलिस आयुक्त विभाग 10 के मार्गदर्शन में वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक नितिन अलकनूर, पुलिस निरीक्षक पवार, पुलिस उप निरीक्षक भुजबल के साथ में पूरी टीम कर रही है।